नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास iqoo z6 Pro है या फिर iQOO का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप hotspot का password change कैसे कर सकते हैं और नाम कैसे चेंज कर सकते हैं उसका। तो इसके लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद नेटवर्क एंड इंटरनेट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नेटवर्क मैनेजमेंट के ऊपर hotspot एंड टेथरिंग का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे वाईफाई hotspot अगर आपका बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ मिलता है, ऐसे करके जाएंगे तो आप इसे ऑन कर लेंगे। ऑन करने के साथ ही ना इस टाइप से ये ऑप्शन खुल के सामने आ जाएगा। hotspot name है तो इसको कट करके आप दूसरा नेम चेंज कर सकते हैं, इसका ओके कर लेंगे। Hotspot का नेम इस नेम से दिखाएगा किसी और के फ़ोन में। यहाँ पे क्यूआर कोड शो हो जाएगा, तो आप बिना किसी password के स्कैन करके ही क्यूआर कोड की मदद से hotspot या फिर वाईफाई कनेक्ट कर सकते हैं। अगर ये आपको क्यूआर कोड का ऑप्शन समझ में नहीं आ रहा तो आप इसकी वीडियो देख लेंगे चैनल पे जाके। वाईफाई की अलग से है कि और hotspot की अलग से है। इसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी आ जाता है, तो सिक्योरिटी आप यही रहने देंगे। Hotspot का password यहाँ से कट करके इजी सा password रख लेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 ये रख लूँगी मैं, ओके कर दूँगी। तो hotspot का password भी चेंज हो गया है। यहाँ पे आप चाहो तो One time data limit भी लगा सकते हैं। यहाँ पे आप आ, आ, किसी पर्सन को कितना एमबी शेयर करना चाहते हैं वो लगा लेंगे, और अनलिमिटेड अगर करेंगे तो उसकी कोई लिमिट ही नहीं है, अनलिमिटेड डेटा वो यूज़ कर सकता है। कस्टम पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे दो जी बी या एक जी बी ऐसे करके लगा सकते हैं। तो ये ना एम बी के फॉर्म में लिखना है, अगर जी बी लगाना है तो एक हज़ार चौबीस का एक जी बी होता है, तो आप ऐसे करके कैलकुलेट करके जैसे एक जी बी हो गया ना ये, वो आप ओके कर लेंगे तो एक जी बी वो बंदा यूज़ कर सकेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप इस टाइप से लगा लीजिएगा, कैंसिल कर देंगे। बाकी ये वाला ऑप्शन ऑन रहेगा, ये वाला भी ऑप्शन आपका ऑन रहना चाहिए। तो इतनी सेटिंग आप फुल कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।